हेलो प्यारे दोस्तों कैसे हैं आप सभी? आज हम नेक्स टॉपिक लेते हैं प्रेपोजिशन का आट का अब आट जो है हमने मैंने यह पर प्लेस और टाइम लिखा हुआ है मतलब दो जगे यूज होता है आट प्लेस के लिए और टाइम के लिए भी प्लेस कौन से वाली प्लेस के लिए छोटे स्थानों के लिए small places के लिए जैसे at church, at temple, at cinema hall, at market area तो इनके लिए क्या use होता है? तो small places के लिए क्या use होता है? जैसे मैंने यहाँ पर दू एक्जाम्पल लिख्यों है He lives at Samastipur, they are at home ऐसे ही at जो है place के साथ सा time के साथ भी use होता है time के लिए कैसे आर के लिए जैसे कोई भी one o clock हो गया two o clock हो गया जो भी आपके clock में जो times होते हैं उसके लिए क्या use होता है at जैसे he comes at eight o clock she will go at nine p.m. तो जो भी o clock है जैसे one o clock, two o clock, three o clock, four o clock, etc. इन सब के लिए क्या use होता है at तो at जो होता है वो किसके लिए use होता है time के लिए तो आप किसे को time बता रहे हो या पूछ रहे हो तो क्या use करोगे at अब बाकी का और अच्छी understanding के लिए हम pictures थोरे इसकी देखते हैं देखो सबसे बहले आपको mall दे रखा है तो at shopping mall, at market, at home और time के लिए क्या use होता है at 10 o'clock